जाहिन दोस्तों बाहुवले डिफेंस इकर्टी में सीधी डिरेक्टर दीपा कुमार आज मैं आप लोगों को इंडिया नार्मी को लेके बहुती बड़ी खुशकबरी सुनाने बाला हूँ क्यों कि पियम मोधी आज करेंगे टी ओडी को लेके ऐलान यानि कि जो ये टूर बढ़ वरति के बाद सेना में रहेंगे उनके चार साल बाद आपकी समिछह की जाएगी समिछा के बाद कुछ सेनी को इरिविलर कर दिया जाएगा ब्रेशह के बाद आपको डूटी दिया जो आप सेवा देंगे तो चार साल सेवा की समिच्छा की जाएगी समिच्छा के बाद जो आपकी कुछ सैनिकों को रिगलर कर दिये जाएगा और कुछ सैनिकों को रिटायर कर दिये जाएगा रिटायर के बाद रिटायर के बाद आपको चार साल रिटायर के बाद आपको जो दे दिये जाएगा आपको रिटार्मेंट के बाद आपको पिंसल नहीं दी जाएगी और मैं आपको पता दू अभी तक जो जो सेना में चल रहा था यानि कि किसी भी रेजिमेंट में जात अनुसार जात धर्म और छेतर के अनुसार जो भरतिय ली जाती थी अब वो सारी तूर आफ डूटी में अनीट वोडी में आपको कोई भी किसी भी जातिर्म से हो आप्षे हो आप को अपर अपानए कर सकते हैं किसी भी तर्म के लोग जा सकते हैं और involving वांप लोग को बता सब्सक्राइब कर दोंगा इस स्टार्यान हैं और आप कर देऊ सब्सक्राइब कर दें क्योंकि हमारे यहां नियौब बैच परारम्भ है फिजिकल ट्रेशनेंग और लिटन कलासे दोनों बैच स्टार्ट हो चुके हैं तो आप लोग अगर ट्यारी करना चाहते हैं तो मेरे जल्द से जल्द आप लोग इस मेरा इस स्क्रीन पर नंबर है, मेरे नमबर पर संपर्ख कर सकते हैं और इससे जुड़ी जो भी आपको जानकारी समझ में ना आई हो या फिर जो चीजे समझ में ना आई हो तो आप ये मेरे स्क्रीन पर नंबर है, मेरे नंबर पर आप संपर्ख कर सकते हैं कि टूर आप डिऊटी क्या है और कैसे इसकी भरती होगी, कैसे भरती नहीं होगी तो मैं आपको पूरा डाउट किलियर कर दूँगा, आप मेरा ये स्क्रीन पर नंबर है, मेरे नंबर पर संपर्ख कर सकते हैं तो मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ